नमस्कार प्यारे विद्यार्थियों, आज की क्लास में हम कॉमन साइज बैलेंस शीट का एक सवाल हल करने वाले हैं। देखिए, सवाल आपके सामने स्क्रीन पर लिखा गया है कि निम्नलिखित सूचनाओं से आदित्य लिमिटेड व अंजलि लिमिटेड के समरूप तुलन विवरण तैयार कीजिए। यानी जो कॉमन साइज हमारा फाइनेंशियल स्टेटमेंट होता है, इसके अंतर्गत हम किसी एक संस्था की दो अवधियों के मध्य या दो संस्थाओं की एक अवधि के दौरान हम वित्तीय समांकों का विश्लेषण कर सकते हैं या करते हैं। तो देखिए, इसमें हमें क्या बनाना है, बैलेंस शीट बनाना है। तो कॉमन साइज बैलेंस शीट देखिए, देखिए बैलेंस शीट है वो आपके सामने दे रखी है। इस बैलेंस शीट को हमें कॉमन साइज का प्रारूप बनाकर, कॉमन साइज का प्रारूप बनाकर उसमें उतारेंगे। उसके बाद में इनके प्रतिशत निकालेंगे। प्रतिशत में आपने पढ़ा है पीछे की कक्षा जब हमने समान आकार के लिए उसमें हमने बात की कि जो बैलेंस शीट हम बनाते हैं उनमें संपत्तियों और दायित्वों को हंड्रेड माना जाता है और उनके आधार पर प्रत्येक मद को प्रतिशत के रूप में व्यक्त किया जाता है। तो हमारे पास देखिए समता एवं देयता यानी इक्विटी एंड लायबिलिटीज़ में शेयर होल्डर फंड में equity share capital, reserve and surplus इतने हैं, करंट एसेट्स, करंट लायबिलिटीज़ इतनी है और संपत्तियों में देखिए नॉन करंट एसेट्स में फिक्स्ड एसेट्स ये है और करंट एसेट्स ये है। इसके आधार पर देखिए हम किस प्रकार से कॉमन साइज बैलेंस शीट बनाते हैं। ये देखिए, ये हमने यहाँ पर बनाई है common size balance sheet of Aditya limited and Anjali limited. ठीक है, तो इसमें अवधि नहीं दे रखी, किस किस की बनानी है, आदित्य लिमिटेड और अंजलि लिमिटेड की बनानी है। दो संस्थाओं या दो कंपनियों के बीच में हमें ये दिखाना है कि समंकों में कितना प्रतिशत किसका है और कितना प्रतिशत किस संस्था का है। जैसे देखिए इसको हल करके देखते हैं, इसका प्रारूप देख लेते हैं। पर्टिकुलर आ गया, नोट नंबर आ गया, एब्सोल्यूट अमाउंट आदित्य लिमिटेड का, अंजलि लिमिटेड का, फिर percentage of balance sheet total Anjali limited और आदित्य लिमिटेड और अंजलि लिमिटेड। अब जो बैलेंस शीट प्रश्न में दी गई है वो बैलेंस शीट है जैसे जैसे हम पहले उतार लेते हैं, जैसे इक्विटी एंड लाइबिलिटीज आ गया, इक्विटी एंड लाइबिलिटीज में शेयर होल्डर फंड हो गया, शेयर होल्डर फंड में इक्विटी शेयर कैपिटल था छः लाख और आठ लाख, फिर रिजर्व एंड सरप्लस था तीन लाख और दो लाख पचास हज़ार, फिर करंट लाइबिलिटीज एक लाख और एक लाख पचास हज़ार, टोटल हो गए दस लाख और बारह लाख। इसी प्रकार एसेट्स की बात करते हैं तो नॉन करंट एसेट्स में फिक्स्ड एसेट्स चार लाख और सात लाख और करंट एसेट्स में छः लाख और पाँच लाख और जोड़ हो गई इनकी दस लाख और बारह लाख। ठीक है, यहाँ तक तो हमने जो बैलेंस शीट ऊपर थी वो उतारी है सिर्फ, लेकिन अब हमें इनका क्या करना है, प्रतिशत निकालना है। तो प्रतिशत निकालेंगे तो जैसे हमने बात की थी कि दायित्वों में कुल दायित्वों का भाग देना है और संपत्तियों के प्रतिशत निकालने पर कुल संपत्ति का भाग लगाना है। जैसे हमें इक्विटी शेयर कैपिटल का निकालना है आदित्य लिमिटेड का, तो छः लाख बट्टा संपत्तियाँ कितनी है कुल? कुल दायित्व कितना है? दस लाख गुणा सौ। तीन ज़ीरो से तीन ज़ीरो गए, दो ज़ीरो से दो ज़ीरो गया, एक ज़ीरो से एक ज़ीरो गया, छः को दस से गुणा किया, साठ प्रतिशत। यानी इसका मतलब क्या हुआ कि आदित्य लिमिटेड के अंतर्गत कुल दायित्व का साठ प्रतिशत क्या है? इक्विटी शेयर कैपिटल है। यानी प्रतिशत के रूप में व्यक्त करने का आशय है कि हम समंकों का या वित्तीय सूचनाओं का विश्लेषण आसानी से कर सके। दूसरा देखते हैं, जैसे तीन लाख है तो तीन लाख बट्टा टोटल कितनी है? दस लाख गुणा सौ। तीन ज़ीरो से तीन ज़ीरो, दो ज़ीरो से दो ज़ीरो, एक ज़ीरो से एक ज़ीरो, तीन को दस से गुणा किया तीस प्रतिशत। ठीक है, इसी प्रकार से ये देख लेते हैं, एक लाख बटा दस लाख गुणा सौ, तीन ज़ीरो से तीन ज़ीरो, दो ज़ीरो से दो ज़ीरो, एक ज़ीरो से एक ज़ीरो, कितने? दस प्रतिशत। और टोटल मैंने आपको बताया कि कुल संपत्तियों और कुल दायित्वों का मान कितना होता है? सौ होता है। तो इनकी जोड़ करके भी देख लीजिए, साठ तीस नब्बे दस सौ, तो कितना आ गया? सौ आ गया। इसी प्रकार अगले का देख लेते हैं कि आठ लाख अंजलि लिमिटेड का इक्विटी शेयर कैपिटल बट्टा कुल दायित्व कितना है? बारह लाख गुणा सौ। तीन ज़ीरो से तीन ज़ीरो गया, दो ज़ीरो से दो ज़ीरो गया, दो चौके आठ, चार तीन बारह, यह हो गए दो सौ, दो सौ में तीन का भाग लगाएँगे तो छियासठ पॉइंट सिक्स सेवन, छियासठ पॉइंट छः सात। यानी इसका अर्थ है कि अंजलि लिमिटेड में कुल दायित्वों का छियासठ पॉइंट छः सात प्रतिशत भाग इक्विटी शेयर कैपिटल का है, जबकि आदित्य लिमिटेड में कुल दायित्वों का साठ प्रतिशत भाग इक्विटी शेयर कैपिटल है। तो इसके आधार पर हम क्या कर सकते हैं? वित्तीय समंकों का विश्लेषण कर सकते हैं। दूसरा देखते हैं अगला, जैसे है कि रिजर्व सरप्लस पचास हज़ार ढाई लाख बटा बारह लाख गुणा सौ, दो ज़ीरो से दो ज़ीरो गया, एक ज़ीरो से एक ज़ीरो गया, एक ज़ीरो से एक ज़ीरो ये चला गया, तो कितने हो गए? ढाई सौ। ढाई सौ में बारह का भाग लगाएँगे तो ढाई सौ में बारह का भाग लगाने पर कितना आ गया? बीस पॉइंट आठ तीन, बीस पॉइंट आठ तीन। इसका मतलब हो गया कि अंजलि लिमिटेड में कुल दायित्वों का बीस पॉइंट आठ तीन प्रतिशत भाग रिजर्व सरप्लस है, जबकि आदित्य लिमिटेड में कुल दायित्वों का तीस प्रतिशत भाग रिजर्व सरप्लस है। इसका मतलब लाभों का हिस्सा इनमें ज़्यादा है आदित्य लिमिटेड में, जबकि अंजलि लिमिटेड में क्या है? इक्विटी शेयर कैपिटल का हिस्सा कुल दायित्वों में ज़्यादा है। इसी प्रकार हम एसेट्स पक्ष का भी करके देख सकते हैं प्रतिशत के चार लाख, फिक्स्ड एसेट्स की बात करते हैं टोटल दस लाख गुणा सौ, तीन जीरो से तीन जीरो कट गया, दो जीरो से दो जीरो कट गया, एक जीरो कट गया, चार को दस से गुणा किया चालीस प्रतिशत, और ये हो गया साठ प्रतिशत। मैंने आपको बताया कि कुल संपत्ति और कुल दायित्व का मान कितना होता है सौ, तो आप बिना देखे सौ यहाँ लिख सकते हो, फिर इसकी जोड़ करके चेक कर सकते हो, चालीस और साठ सौ। इसी प्रकार से इनका भी निकाल लेंगे, सात लाख बट्टा बारह लाख गुणा सौ, पाँच लाख बट्टा बारह लाख गुणा सौ, तो इनका माना जाएगा अट्ठावन पॉइंट तैंतीस प्रतिशत और इकतालीस पॉइंट छः सात प्रतिशत। तो विश्लेषण हम इस प्रकार से कर सकते हैं कि जैसे आदित्य लिमिटेड में कुल संपत्तियों का चालीस प्रतिशत स्थायी संपत्ति है, जबकि अंजलि लिमिटेड में कुल संपत्तियों का अट्ठावन पॉइंट तैंतीस प्रतिशत भाग स्थायी संपत्ति है, और आदित्य लिमिटेड में कुल संपत्तियों का साठ प्रतिशत भाग चालू संपत्तियां हैं, जबकि अंजलि लिमिटेड में कुल संपत्तियों का इकतालीस पॉइंट छः सात प्रतिशत भाग चालू संपत्तियां हैं। तो हम ये विश्लेषण कर सकते हैं कि अंजलि लिमिटेड में कुल संपत्तियों का अधिक भाग है वो स्थायी संपत्तियों के रूप में है, जबकि आदित्य लिमिटेड में कुल संपत्तियों का साठ प्रतिशत भाग है वो चालू संपत्तियों के रूप में है। तो समानाकार में हम क्या कर सकते हैं कि समानाकार चिट्ठी के अंतर्गत हम दो संस्थाओं की एक अवधि के दौरान जो वित्तीय समंक है हमारे पास, जैसे पूंजी है, रिजर्व एंड सरप्लस है, नॉन करंट लाइबिलिटीज़ है, करंट लाइबिलिटीज़ है, एसेट्स में बात करते हैं नॉन करंट एसेट्स है, नॉन करंट इन्वेस्टमेंट है, करंट एसेट्स है, इनकी विभिन्न मुद्दों को प्रतिशत के रूप में व्यक्त करके हम उनका आपस में विश्लेषण कर सकते हैं कि कौन सी संस्था की स्थिति कैसी है और कौन सी संस्था की स्थिति कैसी है, कौन सी संस्था में पूंजी ज़्यादा है, कौन सी संस्था में रिजर्व एंड सरप्लस ज़्यादा है, कौन सी संस्था में स्थायी संपत्तियाँ ज़्यादा है, कौन सी संस्था में चालू संपत्तियाँ का हिस्सा ज़्यादा है। तो इनके आधार पर हम क्या कर सकते हैं, दो संस्थाओं के बीच में विश्लेषण करके अपने निष्कर्षों को निकाल सकते हैं और अपने निर्णय ले सकते हैं। तो आज की क्लास में इतना ही। बाकी यदि आपको किसी प्रकार का कोई प्रॉब्लम है, कोई समस्या है सवाल में, तो आप कमेंट करके ज़रूर पूछें, मैं आपका सवाल का जवाब ज़रूर दूंगा। Thank you.